आप सभी का वाइट एजूगेशन पे दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं टॉप 45 MC Qs क्योंकि कल बहुत सारे छात्रों ने मैसेज किया कि वन लाइनर नहीं चाहिए उन्हें तो चलिए ये Qs लेकर आए हैं आपके लिए 45 Qs है जहाँ पर Physics, Chemistry और Biology से आपके परिक्षाओं में पूछे गए हैं आप कितना उत्तर सही कर पाते हैं ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएंगे ये वीडियो आपके हर वो एक्जाम चाहे आप बिहार दरोगा के मेंस, बिहार पुलिस या फिर RRB, SSC, NTPC, डेलवे के किसी भी सेक करने की कोसिस करेंगे यहां पे, दोस्तों आज का पहला प्रशन क्या कहता है, ये रहा आपके सामने, सक्ती का मात्रक क्या है, चलिए उत्तर कीजेगा यहां पे नीचे कमेंट बॉक्स में, देखिए आपको बताना चाहते हैं कि फिजिक्स साइंस में आगर हम बात करेंगे पावर की, हैना, या फिर बिद्धूत पावर की, या एलेक्रिसिटी पावर की, तो वो rate होता है, यानि वहदर है जिस पर की कोई कार्य किया जाता है या फिर उर्जा संचरित की जाती है, जी हां ये से हम कहते हैं सकती, तो इसका जो SI मात्रक क्या होता है, ये पूछा गया यहाँ पे का मात्रा क्या फिर बता दीजी आप यहाँ पे बिलकुल आंसर यहाँ पे करेंगे what जिनका भी उत्तर C आ रहा है correct है उत्तर यहाँ पे अगर हम power की बात करें दोस्तो तो w upon t यानि की क्या होता है work upon time ठीक है यह इसका एक formula होता है अगला question दोस्तो यहाँ पे विद ही होगी ओके अगला question देखें यह question पूछा गया है आपके BPC 2018 के परिक्षा में तो इसको हलके में ना ले ऐसे प्रशन एक्जाम में पूछे जाते हैं बल का मात्रक क्या होता है सभी को पता होगा लेकिन फिर भी आप लोग यहाँ पे उत्तर कीजीगा कि कितने उत्तर आप और second square ठीक है यह भी इसको में लोग क्या होता है और इसका formula क्या होता है जैसे कि बल is equal to क्या होता है तो द्रब्यमान इंटु त्वरन यानि कि mass इंटु एक्सकलरेशन ठीक याद रखेगा अगला question दूस्तों की कारे का मात्रक क्या होता है answer नीचे comment box में comment कीजीगा यह answer एक ही question का दे कर जाना है यहाँ पर आपको answer जिनका हारा a joule is the correct answer देखे जब किसी वस्तू पर बल लगा कर उसका displacement यानि कि विस्थापन उत्पन किया जाता है यानि कि उसको एक जिगर से दूसरी जिगर घसका दिया जाता है तो जो बल द्वारा किया गया कार्य है ना वह अबल तथा बल की दिशा में जो displacement होता है उसके गुननफल के बराबर होता है ठीक है समझ गया आप कार्य क्या होता है तो answer यहाँ पर इसका एसाई मातरक क्या है जूल होगा अगला question दोस्तों यहाँ पर है कि आवरीती को मापा जाता है जल्दी से answer करेंगे यहाँ पर यानि कि हर्ड्स में है एक समानने मनुष्य जो है बीस हर्ड्स से बीस हजार हर्ड्स की आवरीतीर होनी को सुन सकता है अगला question देखते हैं दोस्तों यहाँ पर कि चालक की वैधूत परतिरो धकता की इकाई क्या है उत्तर कीजिएगा दोस्तों चालक की वैधूत परतिरो resistivity जो होती है उसके पदार्थ द्वारा विधुद्धारा के प्रवाह में उसका विरोध करना होता है ठीक है याद रखेगा यहाँ पे answer इसका हो जाएगा डी ओम हो जाएगा ओके ओम अगला question दोस्तों प्रकास वर्स की इकाई क्या होती है बिलकुल प्रकास वर्स की इका प्रकास वर्स में अगर पूछ दे एक्जाम में पूछता है अक्सर एक्जाम में आया भी पूछा भी गया है या आपके BPSC की एक्जाम में पूछा गया था कि एक प्रकास वर्स पराबर कितना तो 9.46 x 10 to the power 15 meter आंसर कर लिजेगा यहाँ पे ठीक है नोट कर लिजेगा प्रकास वर्स होता क्या है तो आंसर करेंगे यहाँ पर प्रकास द्वारा एक वर्स में चली गई दूरी को हम लोग प्रकास वर्स कहते हैं अगला कुशन प्रकास वर्स निमलिखित में से किसकी एकाई है मतलब प्रकास वर्स निमलिखित की एकाई है किसकी तो दूरी की ए काई है answer D कर लेंगे यहाँ पर अगला question दोस्तों यहाँ पर की प्रकास वर्स मात्रक यानि की इसका प्रकास वर्स किसका मात्रक है actually तो दूरी काई है यह फिर से question repeat हो गया है answer यहाँ पर C कर लिजेगा अगला question देखे question है एक ही लेकिन घुमा कर पूछा गया है और यह दोनों ही question देखे एक जारकन के PCS में पूछा गया है और एक आपका पूछा गया है दोस्तों LDA और UP UDA में पूछा गया है यह दोनों ही प्रकास वर्स है देखे फिर से question आ गया यह question पूछने का तरीका सिर्फ बदल रहा है यहां पे answer करेंगे वह दूरी होती है जो कि प्रकास वर्स एक वर्स में तै की करती है वह दूरी जो कि एक वर्स में तै की जाती है उसे हम लोग प्रकास वर्स कहते है अगला question है दोस्तों कि यहाँ पर एक पार्सिक तारो सम्मंदित दूरियों मापने का मातरक किसके बराबर है देखे एक पार्सिक जो कि तारो सम्मंदित दूरियों को मापने का मातरक है वो किसके बराबर है तो answer करेंगे यहाँ पर B 3.25 प्रकासवर जिसका भी उत्तर यहाँ बी आ रहा है वो बिल्कुल सही उतर कर रहे हैं देखे एक पार्सेक होता है दोस्तों नोट कर लिजेगा 3 into 10 to the power 16 यह मीटर ठीक है यह एक पार्सेक बराबर होता है और एक प्रकास वर्स मैंने आपको बताया 9.46 into 10 to the power 15 मीटर वो भी नोट कर लिजेगा अगला कोश्चन दोस की कौन सी इकाई 0.39 से गुना करने पर इंच प्राप्त होती है तो आंसर करेंगे दोस्तों सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर होता है दोस्तों 0.39 इंच ठीक है इंच ओके याद रखेगा अता सेंटीमीटर की इकाई में 0.39 से गुना करने पर एक इंच हमें प्राप्त हो पुचाई को नैनो मीटर में कैसे व्यक्त की जा सकती है लगभग में देखे अभी ये आपका एसाई मातरक का चैप्टर खतम नहीं हुआ है ये कल भी मिलेगा इससे रिलेटेड कोशिन पंदरा कोशिन यहाँ पर मैंने आपको यहाँ पर दिये हैं फिजिक्स से पंदरा आप उसका प्रफ के बाख एसका पीडियेफ आपको शाथ में देदिया जाएगा ऊके चलिए तो 6 फिट लंबे वैक्ती की हुचाई नैनो मीटर में कैसे वैक्त करेंगे तो आंसर कर दिजिएगा दोस्तो यहाँ पे 183 इन्टो 10 to the power 7 नैनो मीटर जी हाँ 6 फिट is equal to 183 into 10 to the power 7 नैनो मीटर यह इसका आंसर होगा ओके चलिए अब question number देखते हैं 16 दोस्तो यह question बहुत important है चुकि यह question जो है BPSC में पूछा गिया है कब 96 में फिर 99 में और फिर UPPSC में भी यह question पूछा गिया है क्या है question परमानू नाभिक के अव्यव है तो proton और neutron के अव्यव है परमानू नाभिक जो है यह proton और neutron के अव्यव है परमानू नाभिक के अव्यव कौन है तो proton और neutron है याद रखेगा चुकि देखे atom कहते हैं परमानू को पदार्थ का वह लगुत्तम भाग होता है जिसमें की पदार्थ के सभी गुण विदमान होते है ठीके और यह एक रासायनी का विक्रिया में भाग भी लेता है और परमानू के केंदर में एक नाभिक जिसे हम लोग नूकलियस कहते हैं जिसे की proton और neutron दोनों ही इस्थित होते हैं याद रखेगा जो proton होता है न वो धनावेशित होता है यानि की positivity होता है और neutron में विदूत उदासीन कन होते है परमानू में एलेक्ट्रोन नाभिक के चारो और चक्र काटता है उसके कक्ष में जिने कुर्जा का इस्तर यानि की energy label भी कहते है यह थोड़ा सा ध्यान रखेगा इससे related question आगे अभी पूछे जाएंगे दोस्तों यहाँ पर question है 17 आणवीक सनरचना के बारे में निमलिखित में से कौन सा कथन सकते है एक option और मिलेगा आपको यहाँ पर यह अब देखिए अब आपको उत्तर कीजिएगा यहाँ पर देखिए आणवीक संदशना के बारे में निमलिखित में से कौन सा कतन सही है चार आप्शन है आपको यहाँ पे अब इन चार उत्तरों को यहाँ पे सोचिए थोड़ा सा वीडियो पॉज कर लिजे और आंसर दिजेगा बिल्कुल आंसर कर जिएगा दोस्तों C यहाँ पे प्रोटोन और निट्रोन न्यूक्लियस में होते हैं तो इलेक्टोन न्यूक्लियस के इर्दगिर्द चक्र लगाते हैं जैसा कि मैंने आपको थोड़े देर पहले इस कोशन में बताया अगला कोशन है दोस्तों यहाँ पे कि निमलिखित में से कौन सा निमलिखित में से कौन सा एटम का भाग नहीं है देखे कोशन में बुला कि नहीं है तो आंसर सूच समझ के दीजिएगा यहाँ पे ठीक है बिल्कुल आंसर यहाँ पे कीजिएगा दोस्तों कोशन नमबर 18 का आंसर होगा दोस्तों डी फोटोन जो है ये एटम का पार्ट नहीं होता है ठीक है इलेक्ट्रोन प्रोटोन और नीट्रोन जो है प्रमाणों के मूल अव्याव होते हैं जबकि फोटोन उर्जा का एक बंडल पैकेट कहते हैं इसको है ना याद रखेगा जो प्रकास के वेग स चलता है और सभी प्रकार के जो विदुद चुमब के किरने होती है उसका निर्मान भी मूल कणों से ही होता है तो फोटोन क्या है तो एक पैकेट है बंडल है उर्जा का बाकि ये तीन जो है ये एटम के पार्ट हो सकते हैं अगला कोशन है दोस्तों कि एक ही प्रकार के प् चक्रित तत्वों में मिलता है ठीक है आंसर क्या करेंगे तो ये देखिए 2011 के बीपीसी के कोशन में पूछा गया है प्रश्ण इंपॉर्टेंट है इसलिए आपसे कोशन बन सकता है एक्जाम में देखे परमानीविये नाभिक किसने खोजा था आंसर करेंगे दोस्तों यह चुकि बैग्यानिकों के भी नाम पूछे जाते हैं एक्जाम में तो इसलिए धान दीजेगा आंसर भी किजिए देखिए बहुत लोग आंसर नहीं कर रहे हैं वीडियो देख रहे हैं आप लोग सभी आंसर किजिए यहाँ पे ताकि यह चीज़ी आपको याद रह सकें बि रदर फोड ने परमानू के निट्रोन के अस्तित्व के प्रस्तावित किया था लेकिन निट्रोन की खोज 1932 में याद रखेंगे 1932 में चैडविक ने की थी इसका पता लगाया था कि जो बेरिलियम है जिसे हम लोग बी-ई कहते हैं बेरिलियम है तथा अन्य परमानू तथ इसकी अधिक तीब्र गती वाले जो कण होते हैं वो बंबर्शा कहते हैं कि जाए तब उसमें विधूत उदासिन कण निकलते हैं जिसे हम लोग निट्रोन कहते हैं ठीक है निट्रोन किसे कहते हैं तो ध्यान रखेगा जब तीब्र गती वाले कण क्या बंबर्शा हो और उ उसकन को हम लोग क्या कहते हैं तो निउट्रोन कहते हैं अगला प्रशन देखेंगे अब हम निमलिकित में से एक अणू परमानू कन नहीं है बताइए परमानू का कन नहीं है अभी मैंने थोड़े दिर पहले बताया आंसर यहां पर कीजिएगा दूस्तों इससी ड्यूट्रो यूग्म है यह यूग्म मिलाया गया है यहां पर तो आंसर कीजिएगा दोस्तों यहां पर देखेंगे यहां पर option में यह B है और यह C है और यह D अब आंसर कीजिएगा तो आंसर करेंगे दोस्तों it's a electron positron जो एक कंड भी है और एक प्रती कंड का यहाँ पे दर्शाता है चलिए अब एक जगा यहाँ पे सुमेलित करना है यह सुमेलन थूरा सा ध्यान दीजिएगा दोस्तों सूची एक और सूची दो को सुमेलित किजिए और सूची के नीचे दिये करते हैं इसको है न तो देखें पोजिट्रोन जी हां यहां पर गरहां बाथ करेंगे दोस्तों Jeannoyoga और जिरो मास की बात करेंगे हैं तो पोजिट्रोन जो है यहाँ पर इसका ऑफिशन से चलते पोजिट्रों जो है यह क्या होता है तो यह एक positivity मूल कन होते है जिसका द्रब्बिमान और आविष электron के बराबर होता है ठीक है और इसलिए यप ये स्लीर्डों का विरोधी कर इसे कहते हैं क्या एक टेबदÍ कहते हैं इसको यह इसका जो प्रचकरन होता है स्पीन होता है इसका मतलब है ना वो हाफ होता है ठीक है तो आंसर क्या करेंगे इसका यहाँ पे तो यह होगा दोस्तो सुन्य द्रविमान किसे तो न्यूट्रोनों से रिलेट किजिएगा इसको और आंशिक आवेस आंशिक आवेस क्या होता है तो आंशिक आवेस को आप लोग सुमिलित कीजिए दोस्तो यहाँ पे कॉर्क से और आंशिक प्रचकरन तो देखे अभी मैंने आपको बताया इसके बारे प्रचकरन क्या होता है तो इसको मिलाजिए दोस्तो पोजित्रों से और प्रणांग प्रचक्रन तो इसको मिला देते हैं हम लोग दोस्तों फोनों से यह आपका सुमिलन सही होता है सुमिलन होगा 2,3,1,4 है ना 2,3,1,4 आंसर कीजिएगा फर्स्ट ओके चलिए अगला कोशन देखते हैं दोस्तों यहाँ पर की अलफा कण के दो घंड यानि की आवेस होते हैं इसका द्रबिमान लगबग कितने के बराबर होता है आंसर करेंगे दोस्तों हीलियम के एक प्रमानों के नाभिक के बराबर होता है ठीक है आंसर क्या करेंगे दोस्तों हीलियम के एक प्रमानों के नाभिक के बराबर होता है अगला कोशन देखेंगे दोस्तों यहाँ पे हीलियम के नाभिक में होता है देखिए question अगर आपको tough लग रहा होगा ना तो question को solve कीजिए समझजी चीज़ों को क्योंकि बिहार दरुगा के mince में अगर ऐसे question पूछे जाएंगे तो कि यह सारे question बीपेसी लेबल के हैं तो mince में पूछे जा सकते हैं helium के नाभिक में होते हैं चलिए क्या होते हैं दोस्तो तो दो proton एवं दो neutron होते हैं answer आपका C हो जाएगा यहाँ पे जिनका भी उत्तर C आ रहा है निमलिकित में से किस में ड्रिनात्मक आवेस होती है answer करेंगा दोस्तो यहाँ पे it's a C यानि की बीटा कणों में ठीक अगला कोशिन परमाणों में कक्छों को भरने के क्रम में नियंतरित होता है बिल्कुल ओफबाव सिधान्त किछत है यहाँ ओफबाव एक जर्मन सब्द है जिसका अर्थ होता है निर्मान और यह नियम है तत्वों के electronics विन्यास को लेकर लिखने के एक आसान विधी है परदान करता है ठीक 25 अगला कोशिन दोस्तों यहाँ पर की रसायनिक तत्व अनू के संदर में चुम्बकी एक क्वांटम संक्या का संबंध है कोशिन समझेगा रसायनिक तत्व के अनू के संदर में अगर हम बात करें तो चुम्बक के quantum जो है वो संख्या का संब्ध किसे है तो अभी विन्यास से आंसर क्या करेंगे ए कर लेंगे इसका उत्तर ए हो जाएगा अगला question दूस्तों यहाँ पे कि जिस तत्व के परमानू में दो proton, दो neutron और दो electron हो उस तत्व के द्रब इमान की संख्या कितनी होगी बिलकुल आंसर करेंगे यहाँ पे 4 होगी नोट कर लेजिएगा यह भी BPSC पूछा गया प्रशन है आपका द्रब इमान की संख्या कैसे निकलते हैं तो proton प्लस neutron तो अगर यहाँ पे 2 दो दिया गया है तो 2 प्लस 2 is equal to 4 हो जाएगा तो चलिए अगला कोशन देखते हैं अब यह कोशन आपको मिलेंगे दोस्तों किसे तो biology से तो biology से प्रशन है यहाँ पे पहला प्रशन क्या कहता है जन्तु विज्ञान यानि कि geology कहते हैं इसको ठीक है का अध्यन करता है आंसर कीजिए जीवीत और मृत्य जानवरों का यह अध्यन करता है देखें मैं कुश आपको word बताऊंगा जैसे कि आपको उस अध्यन के बारे में पूशेगा exam में जैसे कि AP culture तो ब्यापारिक इस तर पर सहद उत्पादन तता फसलों में परागन हेतु मदुमक्ही का पालन करना AV culture तो पक्षी पालन को कहते हैं एकवा culture जलिये जीवों का समवर्धन ऐसे बहुत सारे टॉपिक है जो कि मैं आपको एक पूरा नोट्स पना के दे दूँगा उसको आप लोग पढ़ लिजेगा उसका PDF पर आपको share कर दूँगा ठीक है तो चलिए जन्तु विज्ञान का अध्यन है दोस्तो जीवीत और मृत जानवरों का answer C करेंगे अगला question है सुमेलेन करना यहाँ पे थोड़ा सा और वंसागती का तो यह है genetics इसको हम लोग कहते हैं पर्यावरन का तो इसको कहते हैं दोस्तो ecology और जिवास्म का तो paleobiology ठीक है paleobiology paleobiology ओके तो आपका यह जो सुमेलन है यानि की 3, 4, 2, 1 answer आपका क्या हो जाएगा B हो जाएगा B is the correct answer अगला question है दोस्तों यहाँ पर की फूलो के अध्यान को क्या कहते हैं तो देखिए answer करते जाएगा यहाँ पर मैंने आपको बताया पक्षियों का तो पक्षियों कहते हैं कि onorthyology ठीक है वंसागित का genetics पर्यावरन का ecology तो वहीं फूलो के अध्यान को क्या कहते हैं तो इसको कहते हैं it's a B anthology क्या कहते हैं anthology answer हमारा B हो जाएगा अगला question है दोस्तों कि keto के बेग्यानिक अध्यान को क्या कहते हैं और बहुत सारे topic हैं जो कि आपको पढ़ने होगे इनके बेग्यानिक नाम उसके अध्यान यह सारे टीजी मैं आपको करके दे दूँगा है ना इसका एक अलग से वीडियो भी बना दूँगा है ना तो keto के बेग्यानिक अध्यान को कहते हैं दोस्तों आंसर किजीगा it's a B entomology क्या कहते हैं इसको entomology आंसर B हो जाएगा यहां भी अगला question है दोस्तों कि निम्लिकित विश्यों में से कौन सा विश्य है जनसंख या मानव जाते कि महत्पून आकोड़ों में अध्यान से संबंदित है आंसर किजीए दोस्तों it's a जननांकी answer क्या करेंगे it's a C चलिए याद रखेगा जननांकी अगला question देखेंगे दोस्तों यहां पर question number 36 विविन संस्कृतियों के विज्यानिक विवरन के तुलनात्मक अध्यन को क्या कहते है तो इसे कहते हैं दोस्तो ethnology तो किसी विशिष्ट संस्कृति का अध्यन करने का है ठीकि विशिष्ट है ना इस्पेशल और ethology ethology का पूछे तो ethology का ethology मानो सहित सभी जनतों का व्यवहार का अध्यन करना है ना उसके व्यवहार का और ethics ethics है नेतिक अचार तता करतबे के मनोवेग्यानिक का अध्यन करना ठीकिए ethics का तो ये सारी चीज़े पूर सकता है एक्जाम में, नोट कर लिजेगा, अगला कुशन है, जैविक जगत में होने वाले कारे गुण एवम पद्दती के अध्यन से इस ग्यान को मशीनी जगत उप्योग करने को क्या कहते हैं, बिलकुल इसे कहते हैं, बायोनिक्स, क्या कहते हैं तो बायोनिक्स कहते हैं, आंसर आपका A हो जाएगा, है ना, BIONICS, जैविक जगत में होने वाले कारे गुण एवम पद्दती पर अध्यन करना कहलाता है, ठीक है, चलिए, याद रगे, और एक होता है, बायोनिक्स, है ना, बायोनिक्स, तो वो जीवधारियों के, उनके व है, पैलियो वनस्पती के अंतरगत अध्यन करते हैं, दोस्तो, आंसर करेंगे, यहाँ पे, इन में से कोई नहीं, चुकि पैलियो वनस्पती या फिर पैलियो बॉटनी कहते हैं, इसको, है ना, उसके अंदर, अंतरगत, जो है, हम लोग किसका अध्यन करते हैं, तो, कीट का पालन को कहते हैं, क्या कहते हैं, दोस्तो, बिलकुल आंसर करेंगे, हम यहाँ पे, सेरी कल्चर, ठीक है, इसको, हम लोग सेरी कल्चर किसको कहते हैं, तो, कच्चे रेशम के उत्पादन है, तो, रेशम कीट का पालन करना, एपी कल्चर, अभी मैंने बताया आपको, कि ब्यापारे की स्थर पर सहद उत्पादन का और फसलों के प्रागन का मधुमक्यों का पालन करना और हौटी कल्चर तो पुष्प और फल के देने वाले पौधे का अध्यान करना ठीक है और फुलोरी कल्चर तो ये सजावट के लिए काम आने वाले पुस्पो का अध्यान करना चलिए अगला कोशन है कि मधुमक्खी का उप्योग किया जाता है अभी मैंने थोड़े देर पहले बताया आंसर कीजिए का जल्दी से बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों एट सी एपी कल्चर जिनका अभी तर सी आ रहा करेक्ट है यहाँ पे निमलिकित में से कौन सा सही सुमिलत नहीं है है न तो कोशन बोल रहा है कि नहीं है सही सुमिलन तो आंसर कर दीजिए का जो यहाँ पे एक विसेश पदती है जिसके तहट फलो की क्रिशी जिसे हम लोग पोमोलोजी कहते हैं क्या कहते हैं पोमोलोजी और सब्जियों की क्रिशी को तो ओलेरी कल्चर कहते हैं इसको ठीक और फूलो के तो फलोरी कल्चर कहते हैं तीनों का अलग हुआ यहाँ पे सब् बिल्कुल PC culture को यहाँ पे कीडा का लख बताया गया है लाख का कीडा PC culture जो है मशलियों के पालन से संबन्दित है, यहाँ पे मशलियों होता तो यह उत्तर सही होता है ना, चलिए, आंसर याद रखिए PC culture यानि की मशलियों का अगला कुशन दोस्तों की निमलिकित में से कौन सी जोड़ी सुमिलित है 43 का आंसर कीजिए दोस्तों, इस ए सही सुमिलिन है, Lexigraphy को सब्दकोष के संकलन से इसको सुमिलिन किया गया है Lexigraphy L-E-X-E-C-O-G-R-A-P-H-Y जिसको सब्दकोष का संकलन कहते है, ठीक है चलिए, अब यहाँ पर यह तीनों गलत होगा यहाँ पर यह तीनों गलत है, ठीक चलिए, अगला कोशन है यहाँ पर की Lexic का संबंद किसे है देखे, अभी मैंने बताया आपको तो आंसर करेंगे शब्दकोष के संयोजन से, ठीक आंसर B हो जाएगा, और आज का यह आखरी प्रस्टन है दोस्तों कि सब्जी के लिए काम आने वाले पौधो का अधियन कहते हैं, इसको हम लोग क्या तो अभी बताया है मैंने आपको It's a D, Olary Culture क्या, सब्जियों के लिए Olary Culture काम लोग उप्योग करेंगे यह कोशन पूछा गया था आपके उत्रागंड के PCS में, तो दोस्तों अभी भी अभी इस से, अधियन वाले चैप्टर से रिलेटेड बहुत सारे कोशन है जो कि कल आपको मिलेंगे, हैना Science में भी अगर देखा, Physics में देखा जा तो SI मातर के भी और कोशन बचे हैं, जो कि कल आपको मिलेंगे, तो regular ऐसी class attend करें कल यह आज का हमारा जो वीडियो है, इसको पूरा देखें आप लोग इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन कितने उत्तर आपके 45 में सही हुए है ना, 15-15 कोशन में तीनों, यहां सब्जेक्ट से लेकर आ रहा हूँ, Physics, Chemistry और Biology से तो इन 45 कोशन में कितने उत्तर आपके सही हुए हैं, यह हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएंगे और आप लोग एक लाइक जरूर करके जाएगा ताकि आपके एक लाइक से मोटिवेशन मिले और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा अगर आप लोग शेयर करते हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद है ना, चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाबाई, टेक केर, ध्यान रखेगा अपना और अपने परिवार का